एक बार की बात है, कुछ साइंटिस्ट ने मिल करके एक बहुत ही इंटरस्टिंग एक्सपेरिमेंट किया उन्होंने क्या किया कि एक बहुत बड़ा सा पिंजरा लिया, उसके अंदर पांच बंद्रों को रख दिया और वहाँ पर एक सीडी लगा दी उस सीडी के टॉप पर कुछ केले रखती है फिर उन साइंटिस्ट ने क्या किया कि जैसे ही कोई भी बंदर उस सीडी पर चड़ता केलों तक पहुँचने के लिए तो उपर से थंडे पानी की बारिश करने लग जाते है तो जैसे ही वो ठंडा पानी गिरता उस बंदर के उपर जो की सीडी पर चड़ रहाता वो फटा-फट से नीचे आता तो पानी बंद हो जाता फिर दुबारा से कोई और बंदर उस सीडी पर चड़ता उन केलों तक पहुँचने के लिए तो बाकी के बंदर सब इखटे हो करके उसको पकड़ते उसको मारते उसको पीटते और उसको नीचे गिरा देते फिर दुबारा कोई कोई कोशिश करता दुबारा उसके साथ भी ऐसा ही होता फिर उन scientist ने क्या किया कि उन 5 बंदरों में से एक बंदर को उस पिंजरे में से निकाला और उसकी जगे एक नए बंदर को उस पिंजरे के अंदर डाल दिया अब उस बंदर को नहीं पता था कि यहाँ पर क्या खेल चल रहा है उसको जैसे ही सीडी के उपर वो केले नजर आए वो फटा-फट से उस सीडी के उपर चड़ने लगा अब की बार साइंटिस्स ने कोई बारिश नहीं करी लेकिन फिर भी जो बाकी के बंदर थे उन्होंने इसको पकड़ा, सीडी से लीचे उतारा और मार दे फीटने लग जाए इस बंदर को समझ नहीं आया कि मेरे को क्यों मारा जा रहा है तो उसने दुबारा कोशिश करी जैसी उसने दुबारा कोशिश करी दुबारा से उन चार बंदरों ने वो ही किया तो अब इस नए बंदर के दिमाग में क्या बैट गया कि सीडी पर चड़ना मना है अगर सीडी पर चड़ते हैं तो मार पड़ती है उस सीडी पर चड़ना क्यों मार पड़ती है वो उसको नहीं पता था पर उसके दिमाग में ये बैट गया कि इस सीडी पर नहीं चड़ना है ना किसी को चढ़ने देना है फिर दुबारा से उन scientist ने क्या किया है कि जो पुराने चार बंदर थे उसमें से एक बंदर को निकाला और एक नए बंदर को उसकी जगे पर ढाल दिया अब इस नए बंदर ने भी वही किया जो इससे पहले वाले ने किया था यानि कि वो भागता हुआ गया, वो CD की ओपर चड़ने की कोशिश करी, उन केलों तक पहुशने की कोशिश करी, बाकी चार इखटे हो गए और उन्होंने उसको मारा पीटा CD से नीचे गिरा दिया, उसको कुछ समझ नहीं आया, उसने दुबारा कोशिश करी, दुबारा उसक किसी को भी यह नहीं पता था कि उस CD पर चड़ना मना क्यों है, लेकिन उन सब के दिमाग में बैठा हुआ था, कि CD पर चड़ने से मार पड़ती है, तो कोई भी कोशिश नहीं कर रहा था, जबकि अब कोई ठंडे पानी की बारिश भी नहीं हो रहे थी, वो चाहते तो अरा किसी में इतनी हिम्मत नहीं होती है यह पूछने की, कि हम क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, बस सबको यह पता होता है, कि ऐसा ही होता है, तो वो एक्सपरिमेंट जिसके बारे में अभी मैंने आप लोगों को बताया, यानि कि वो बंदरों का एक्सपरिमेंट, उसमें तो